Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो आज हम लोग फ़िज़िक्स का एक नया टॉपिक हम लोग कवर करने जा रहे हैं, जिसमें कि ओनली फोर क्वेश्चंस मैं आपको बताऊंगा, जिसके थ्रू आप बेसिक कॉन्सेप्ट्स और बेसिक फॉर्मूले को आप रिवाइज़ कर सकते हो। तो आप नोट्स बनाते चलिएगा, चार क्वेश्चन है तो बहुत कम टाइम आपको लगने वाला है, बहुत ही कम टाइम टेकिंग होगा, ठीक है। तो हम लोग सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। A metallic shell has a point charge Q kept inside its cavity, ठीक है। एक कैविटी के अंदर एक मेटालिक शेल है, उसके अंदर एक पॉइंट चार्ज क्यू रखा गया है उसके कैविटी में। तो which one of the following diagrams correctly represent the electric field lines of force, ठीक है। आपके पास चार ऑप्शंस दिए गए हैं, आप यहाँ पे इजीली देख सकते हो और आपको प्रॉपर्टीज़ अगर आपको पता है तो आप इजीली आंसर कर सकते हो। तो कैसे हम लोग इसको आंसर करेंगे, सबसे पहले मैं आपको कुछ प्रॉपर्टीज़ बता दूं कि जो इलेक्ट्रिक जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस हैं वो कंडक्टर के अंदर नहीं एग्जिस्ट करते हैं, कंडक्टर के अंदर एग्जिस्ट नहीं करते हैं, इसके अंदर कंडक्टर के अंदर एग्जिस्ट नहीं करते, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड एग्जिस्ट नहीं करता तो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस भी एग्जिस्ट नहीं करेंगे। और दूसरी प्रॉपर्टी ये आपको मैं बता दूँ, दूसरी प्रॉपर्टी मैं आपको ये बता दूँ कि जो भी इक्विपोटेंशियल सरफेस होता है, इक्विपोटेंशियल सरफेस बोले तो जहाँ पे पोटेंशियल आपका क्या हो, सेम हो, ठीक है, जहाँ पे पोटेंशियल आपका सेम हो, आप बोल सकते हो वी जो होगा कांस्टेंट होगा इसके सारे जगह पे, सारे सरफेस पे आप बोल सकते हो, तो वो इक्विपोटेंशियल सरफेस कहलाता है, ठीक है। और फील्ड लाइंस जो होंगी, फील्ड लाइंस को मैं आपको ग्रीन कलर से बना दे रहा हूँ, जो भी फ्री फील्ड लाइंस होंगी वो इक्विपोटेंशियल सरफेस के हमेशा परपेंडिकुलर होंगे। तो देख सकते हो ये 90 90, ये 90 बना रहा है, ठीक है, हमेशा परपेंडिकुलर होगा। तो इस क्वेश्चन में हम लोग देख सकते हैं, इस क्वेश्चन में इजीली आप देख सकते हो कि जो कंडक्टर है, तो कंडक्टर बनाया हमने, ठीक है, तो यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस जब हम बना रहे हैं तो आपका चार्ज जो है सेंटर पे ना रख करके थोड़ा सा कुछ इस जगह बनाया गया है। तो आप यहाँ देख सकते हो कि जो फील्ड लाइंस निकलेंगी, फील्ड लाइंस वो इस कंडक्टर के अंदर एग्जिस्ट नहीं करेंगी, क्योंकि मैंने अभी जस्ट आपको बताया, ठीक है। फिर यहाँ से अगर ये निकल रहा है, फील्ड लाइन अगर ऐसे निकल रहा है तो 90 का एंगल ये बना के निकलेगा और यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करेगा इसके अंदर, ठीक है। सिमिलरली अगर यहाँ से निकलेगा तो ये 90 का एंगल बनाएगा, ये 90 का एंगल बनाएगा, और ये यहाँ से निकल जाएगा। तो आपका जो ऑप्शन मैच कर रहा है वो ऑप्शन जो है वो है आपका सी ऑप्शन, क्योंकि सी ऑप्शन में आप देख सकते हो कि कंडक्टर के अंदर जो भी है, कंडक्टर के अंदर आपका फील्ड लाइंस जो है एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। कंडक्टर के अंदर आप देख सकते हो फील्ड लाइंस एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। और जो भी आपके फील्ड लाइंस निकल रही है वो इक्विपोटेंशियल सरफेस के जो कंडक्टर है आपका वो परपेंडिकुलर उसके निकल रहा है, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टीज़ को आप नोट डाउन करिएगा। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन में है गॉसियन सरफेस से रिलेटेड है। तो consider the charge configuration and spherical Gaussian surface. एक गॉसियन सरफेस है, ये जो आपको दिख रहा है सर्कुलर, तो वो एक गॉसियन सरफेस है, ठीक है, गॉसियन सरफेस है। इसके अंदर चार्ज रखे हुए प्लस क्यू वन और माइनस क्यू वन, ठीक है, और बाहर में एक चार्ज रखा हुआ है क्यू। तो आपको बताना है calculating the calculating the electric flux, calculating sorry calculating the flux of the electric field over the spherical surface, the electric field will be due to, ठीक है। तो यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट आपको मैं बता रहा हूँ कि जब भी गॉसियन सरफेस है ना, गॉसियन सरफेस, गॉसियन सरफेस के अंदर जो चार्ज रखा होगा, मान लो सपोज कुछ भी चार्ज रखा हुआ है इसके अंदर, Q1 है चार्ज, Q2 है, कुछ भी साइन होगा प्लस माइनस, ठीक है। तो अगर इससे अगर आपको फ्लक्स निकालना है, अगर मैं फ्लक्स की बात करूं तो फ्लक्स को हम लोग फाई से डिनोट करते हैं जनरली। तो फ्लक्स से अगर मैं बता दूं तो वो होता है one by epsilon naught times the charge contained in it, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे चार्ज है तो यहाँ पे क्यू नेट बोल सकते हो कि इसके अंदर क्यू नेट क्या है, क्यू नेट क्या है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो Q one minus Q two. तो अगर आपको ये बोल देता है कि आप निकालिए गॉसियन सरफेस से फ्लक्स क्या है, ठीक है, तो जो भी अगर इसके बगल में अगर मैं एक चार्ज रख भी दूं, जैसे अगर मैं एक क्यू आई अगर मैं चार्ज रख दूं तो ये इस पर असर नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि हम लोगों को जो निकालना है फ्लक्स वो इस गॉसियन सरफेस के अंदर जो चार्ज है उससे ही फ़र्क पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे आपको क्वेश्चन में पूछ रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड, आपका इलेक्ट्रिक फील्ड जो है किसके कारण होगा? तो इलेक्ट्रिक फील्ड जाहिर सी बात है, फ्लक्स मैंने बताया, तो फ्लक्स जो है गॉसियन सरफेस के अंदर जो चार्ज है उसके कारण होगा फ्लक्स, लेकिन फील्ड आपको निकालना है गॉसियन सरफेस पे, तो भाई जाहिर सी बात है वो तीनों चार्जेस के कारण होगा, ठीक है, जो भी इर्द गिर्द इसके चार्जेस हैं। तो आप यहाँ पे इजीली आंसर आप बता सकते हो क्या होगा, आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी। अब हम लोग अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो ये भी बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है इक्विलिब्रियम पे, ये सिंपल सा क्वेश्चन है। आ, इसको हम लोग देखते हैं। जैसे क्वेश्चन हम लोग पढ़ेंगे कि a charge Q is placed at the centre of the line joining two equal positive charge Q, the system of the three charges will be in equilibrium if Q is equal to. तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। जो क्वेश्चन में बोल रहा है वो मैं बता देता हूँ आपको, बना देता हूँ यहाँ पर आपके सामने। तो ये हो जाएगा एक, जैसे दो लाइन है, ये मान लो कि यहाँ पे क्यू बन गया और यहाँ पे आपका क्यू बन गया, ठीक है। चार्जेस हैं, ये पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव है, ये इक्वल भी है और इन पर रखे हुए प्लेस्ड एट द सेंटर. एक चार्ज जो है क्यू जो है एक सेंटर पे चार्ज एक रख दिया जाता है, क्यू एक चार्ज जो है वो सेंटर पे रख दिया जाता है, ठीक है। तो सिस्टम, और यहाँ पे क्वेश्चन में बोल रहा है कि जो सिस्टम ऑफ थ्री चार्जेस है वो इक्विलिब्रियम में रहना चाहिए, क्या रहना चाहिए, इक्विलिब्रियम में रहना चाहिए। तब आपको क्यू की वैल्यू पूछ दी गई है। तो यहाँ पे सपोज़ हम लोगों को क्यू रखने के लिए बोल दिया। सपोज़ मैं यहाँ पे जो चार्ज रख रहा हूँ वो पॉजिटिव है, अगर मैं इस चार्ज को अगर मैं मान लो कि पॉजिटिव मान लेता हूँ, देखिए जब मैं इस चार्ज को अगर मैं पॉजिटिव मान रहा हूँ तो यहाँ पे आप देखो कि अगर मैं इस चार्ज को स्मॉल क्यू वाले चार्ज को अगर मैं थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट देता हूँ इस साइड, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट दे रहा हूँ तो देखो सारे चार्जेस पॉजिटिव हैं तो ये एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल ही करेंगे। तो ये वाला चार्ज इसको रिपेल करेगा, ठीक है, ये वाला चार्ज एक दूसरे को रिपेल करेगा और ये क्यू वाला चार्ज जो है ये छोटे क्यू को जो है रिपेल करेगा, ठीक है। तो दोनों साइड से इसको रिपल्शन मिल रहा है, तो ये तो भाई अपना बैलेंस हो जाएगा स्मॉल क्यू। लेकिन अगर मैं इस वाले क्यू की बात करूं, बड़े वाले क्यू पे, इसको नेमिंग कर देते हैं, ये है ए, ये है बी और ये सी। तो सी पे जो चार्ज रखा है अब ये पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव है तो ये छोटा क्यू जो है वो ये इस पर कैसा फोर्स लगाएगा, रिपल्सिव फोर्स लगाएगा, उसको रिपेल करेगा। और प्लस क्यू जो है ए पे रखा हुआ जो है ये भी इसको रिपेल करेगा, ये भी रिपेल करेगा। तो जब दोनों ही मिलकर रिपेल कर रहे हैं तो ये चार्ज क्या हो जाएगा, आउट ऑफ द सिस्टम हो जाएगा ये, ये आउट ऑफ द सिस्टम हो जाएगा, आउट ऑफ द सिस्टम हो जाएगा। तो सिमिलरली आप उस तरीके से भी आप देख सकते हो कि ये जो ए पे चार्ज रखा है ये भी आउट हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए हम लोगों को जो चार्ज का नेचर है जो बी पे रखा हुआ है उसके नेचर को हम लोगों को चेंज करना पड़ेगा। इसके नेचर को हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा, इसको पॉजिटिव से नेगेटिव बनाना पड़ेगा। तो नेगेटिव बना देंगे हम लोग। जब आप नेगेटिव बनाओगे तब आप देख लो तो आपकी कंडीशंस जो हैं सेटिस्फाई कर जाएंगी। यहाँ पे plus Q plus Q conditions आपके इजीली सेटिस्फाई करेंगी। माइनस क्यू अगर मैं डाल दूँ तो आप देख सकते हो माइनस क्यू है, तो अब देखो दोनों साइड से इसको क्या होगा, दोनों साइड से इसको अट्रैक्शन होगा। तो भाई जो बी पे जो चार्ज रखा हुआ है स्मॉल क्यू वो तो आपका संभल जाएगा, ठीक है। ए की बात हो रही है, बी की बात हो रही है, सी की बात हो रही है, सॉरी, ठीक है। अब देख सकते हो, अब आउटर चार्जेस की अगर मैं बात करूँ, ए की बात करूँ या सी की बात करूँ, तो अगर स्मॉल क्यू जो है ये इसको अट्रैक्ट करेगा, स्मॉल क्यू क्या इस क्यू को अट्रैक्ट करेगा, और ये जो ए पे चार्ज रखा हुआ है वो सी वाले को क्या करेगा, रिपेल करेगा। सिमिलरली वो ए के लिए केस है, तो इक्विलिब्रियम में आ सकते हैं, ठीक है, चांसेस हैं। तो अब हम लोग कंडीशन निकाल लेते हैं। तो कंडीशन निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, सपोज़ हम लोग चलिए हम लोग सी पे एनालाइज कर लेते हैं, ठीक है। तो सी की इक्विलिब्रियम को देख लेते हैं, बी तो इक्विलिब्रियम है तो सी के इक्विलिब्रियम को देख लेते हैं। तो सी, सी पे ए के कारण क्या होगा, जो ए पे जो फोर्स आपका, आ, सी पे जो फोर्स लगेगा ए के कारण, चार्ज क्यू के कारण, वो कैसा होगा, रिपल्सिव होगा बाहर की तरफ, ठीक है। और यही बी पे जो चार्ज है वो क्या होगा, अट्रैक्टिव होगा, ठीक है। तो हम लोग इसको लिख देते हैं एफ ए सी, और इसको हम लोग लिख देते हैं क्या, एफ बी सी, ठीक है। अब दोनों के मैग्नीट्यूड को हम लोग लिख लेते हैं, क्या है, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है ये। दोनों को इक्विलिब्रियम में रहने के लिए क्या करना पड़ेगा, दोनों को इक्वेट करना पड़ेगा कि F B C is equal to क्या हो जाएगा, एफ ए सी हो जाएगा। अब दोनों को इक्वेट करो, जो हम लोग, आ, जो फोर्स होता है, ठीक है, कूलम्ब्स लॉ के अकॉर्डिंगली जो हम लोग फोर्स निकालते हैं, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, वो होता है, क्या होता है, K into Q one Q two by distance का स्क्वायर होता है, है ना, डिस्टेंस का स्क्वायर होता है। तो सेंटर पे रखा था तो हम लोग इसके डिस्टेंस को एक्स मान लेते हैं, इधर भी हम लोग एक्स मान लेते हैं। तो यहाँ पर पहले हम लोग डी स्क्वायर लिख देंगे, ठीक है।
अब मैं एफ ए सी जो फोर्स है मैं उसको डायरेक्टली इक्वेट कर रहा हूँ, डायरेक्टली इक्वेट कर रहा हूँ तो एफ ए सी वाला जो हो जाएगा फोर्स वो क्या हो जाएगा, चार्जेस आपका क्या है क्यू एंड क्यू, तो ये हो जाएगा K into capital Q square divided by जो डिस्टेंस हो जाएगा वो हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। और एफ बी सी को भी मैं लिख ही देता हूँ, एफ बी सी को जब मैं लिखूँगा तो एफ बी सी हो जाएगा आपका, अ, K into K into small Q minus आ जाएगा, क्योंकि हमने स्मॉल क्यू को माइनस लिया है ना, नेगेटिव लिया है। माइन नेगेटिव नहीं भी लोगे तो आप क्यू मान करके सॉल्व करो, बाद में नेगेटिव आप ले लोगे, ठीक है। क्यू टू हो जाएगा आपका कैपिटल क्यू और ये डिस्टेंस हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो आप इसको देख सकते हो, ये हो जाएगा के इंटू क्यू स्क्वायर, ये हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर। तो आप इसको कैंसिल कर सकते हो, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर गया, के से के गया, क्यू से क्यू गया। तो आप यहाँ से इजीली आप आंसर को लिख सकते हो और आंसर आपका हो जाएगा क्या, small Q is equal to Q by four. ये हो गया हमारा आंसर। आप ऑप्शन में फिर देख सकते हो क्या है आपका answer will be minus Q by four, plus Q by four नहीं मार देना भाई, क्योंकि हमने नेगेटिव साइन बोला था और क्यू बाई फोर मैग्नीट्यूड आया, तो आंसर हमारा ये हो जाएगा। अब हम लोग देखते हैं अगला question. A charge Q is placed, uh, at each of the opposite corners of the square. Uh, एक स्क्वायर है तो जो चार्ज कैपिटल क्यू है वो जो है ऑपोजिट कॉर्नर्स पर रखा हुआ है। और charge small q is placed at each of the other two corners, other दो कॉर्नर्स पे रखे गए हैं। इफ द स्मॉल क्यू को अदर दो कॉर्नर पे रखे हैं, if the net electric force on Q, जो कैपिटल क्यू है उस पर जो है इलेक्ट्रिक, अ, फोर्स जो है नेट ज़ीरो है, तो आपको रेशो पूछ रहा है capital Q by small Q की रेशो क्या होगी। तो ये बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है, आपको हल्की सी डायग्राम बनानी है और आपको इजीली आंसर मिल जाएगा। तो हम लोग प्रोसीड करते हैं। अ, स्क्वायर हम बनाते हैं, इसको ज्वाइन ऐसे करते हैं, जो क्वेश्चन में दिया है वो कर लेते हैं। ये कैपिटल क्यू हो गया, ये कैपिटल क्यू हो गया, इसको ज्वाइन कर दो, ये हो गया आपका small Q small Q, ठीक है। अब आपको बोल रहा है क्वेश्चन में कि जो इसकी नेमिंग भी हम लोग कर लेते हैं, चलो A B C D, D पे जो फोर्स है वो क्या है, ज़ीरो है। तो ये जो फोर्स है इस पे ये क्यू लगाए, कैपिटल क्यू जो है इसको क्या करेगा, रिपेल करेगा, इसको रिपेल करेगा, इसको रिपेल करेगा, ठीक है। अब तीनों फोर्सेस को हम लोगों को क्या करना है, तो आप देख सकते हो कि इस वाले फोर्स को जब हम देखेंगे, ये फोर्स और ये फोर्स का जो रिजल्टेंट होगा, दिस रिजल्टेंट वो होगा, वो इसी डायरेक्शन में आएगा आपका, ठीक है। और नेट फोर्स क्या बोल रहा है कि ज़ीरो है इस पर, तो नेट फोर्स जब ज़ीरो है तो इक्वल और ऑपोजिट होना पड़ेगा इनको, ठीक है, इक्वल और ऑपोजिट होना पड़ेगा। तो आपका जो साइन होगा हम लोग देख लेते हैं क्या आ रहा है, साइन पॉजिटिव आ रहा है या नेगेटिव आ रहा है। तो सिंपली हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो स्मॉल क्यू है और जो स्मॉल क्यू जो ऑपोजिट कॉर्नर्स पर रखे हुए हैं और जिस क्यू की हम बात कर रहे हैं, इस क्यू की हम लोग बात कर रहे हैं, इस पे हम लोग फोर्स देखेंगे कि क्या फोर्स लग रहा है। तो यहाँ पे ये दोनों देख सकते हो कि ये फोर्स और ये फोर्स जो है 90 पे लग रहे हैं, तो इस दोनों का रिजल्टेंट जो होगा इस डायगोनल के अबाउट ही आएगा, इस डायगोनल के अबाउट ही आएगा। और जो कैपिटल क्यू और कैपिटल क्यू है, इस दोनों का जो फोर्स का डायरेक्शन है वो भी, इस दोनों के बीच के फोर्स का डायरेक्शन है वो भी सेम डायरेक्शन में ही आ रहा है। तो हम लोगों को दोनों को क्या कर देना है, सम करके दोनों को ज़ीरो कर देना है, ठीक है। हम जो भी साइन आई हम लोग देख लेंगे, तो उसको सॉल्व करेंगे इजीली, फोर्सेस को लिखेंगे, रिजल्टेंट हम लोग देख लेते हैं, जो कैपिटल क्यू और स्मॉल क्यू है उस दोनों के कारण क्या रिजल्टेंट होगा। रिजल्टेंट अगर मैं बताऊं तो resultant will be equal to root two होगा, root two K Q by D square, square का साइड डी है, जब स्क्वायर का साइड डी है तो ये क्या हो जाएगा, डायगोनल का रूट टू डी हो जाएगा ना, डायगोनल क्या हो जाएगा, रूट टू डी हो जाएगा आपका। रिजल्टेंट का डायरेक्शन ये रहा, और जो कैपिटल क्यू है और कैपिटल क्यू है उस दोनों के बीच में फोर्स क्या होगा, इस दोनों के फोर्स, फोर्स के बीच में होगा इन दोनों के Q into Q divide by जो डिस्टेंस है, और रूट टू का डी स्क्वायर तो हो जाएगा two D square will be equal to क्या कर दोगे आप, या सम करके दोनों को कर दो इक्वेट। जब सम करके दोनों को सब ज़ीरो करोगे तो ये हो जाएगा minus of minus of root two K Q by D square, D square D square gone, Q gone, Q gone, K gone, K gone. यहाँ पे आपको आंसर इजीली दिखेगा। Q is equal to, हम लोगों को रेशियो निकालना है ना, capital Q by small Q, capital Q by small Q आप देख सकते हो it's minus two by root two. तो ये रहा हमारा आंसर। तो बहुत ही बेसिक्स क्वेश्चंस कराए थे मैंने, तो देख सकते हो नोट में, नोटबुक में इसको नोट करते चलो, छोटे छोटे की पॉइंट्स लिखने, फॉर्मूले आपके रिवाइज होते चलेंगे, तो कोई ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। तो अगले वीडियो के लिए आप वेट करो और आप बताओ कि अगर आपको कोई भी डाउट्स है, आप किस टाइप के वीडियोस चाहते हो, तो मैं उस पर वर्क करूँगा। और आपके लिए ये मैं डेफिनेटली बता सकता हूँ कि बहुत ही हेल्पफुल होगा, क्योंकि ये सारे जो क्वेश्चंस मैं आपको बताता हूँ ये कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के ही क्वेश्चंस हैं। तो बेसिकली इसी टाइप्स के क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे, ठीक है। और जितने भी पॉसिबल टाइप के क्वेश्चंस होंगे मैं आपके सामने प्रेजेंट करने की कोशिश करूँगा। So keep supporting my channel. If you like my video do like it, do share it. Thank you. Next video में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू।